यह कहानी एक ऐसे लड्की की है जो पैसो के लालच में किसी भी बुड़े आदमी के साथ घपा-घप कर लेती है यह मूवी एक Lucy नाम के लड्की से शुरू होती है Lucy एक कॉलेज में स्टूडिन्ट है वो सुबह एक आफिस में जॉब करती है और शाम को एक रेस्टरंट में भी काम करती है लूसी अपने दोस्ट के साथ एक बार में जाती है और पाउडर लेती है यहाँ लूसी और उसकी दोस्ट दो आदमी से मिलते है दोनों में बातचीत होती है तो उन में से एक आदमी Lusie के साथ घपागप करने के लिए कहता है और इसके बदले पैसे भी ओफर करता है और Lusie मान जाती है और उस आदमी के साथ बस्तर गरम करती है Lusie को पैसे को एक खाते लिये सब करना पड़ता था वो अपनी बहन और उसके boyfriend के साथ रहती थी उसकी बहन का boyfriend घर का मालिक था तो वो उससे rent मांगता था मगर Lucy उससे rent के लिए कुछ दिन के महुलत मांग लेती है उसकी बहन का boyfriend Lucy को महुलत तो दे देता है बदले में Lucy से वो bathroom साफ करवाता है पैसो के लिए Lucy एक laboratory में research subject के दोर पे भी काम कर लेती थी और अपने body पे medical research करवा के पैसे कमा लेती थी Lucy का एक bird man नाम का दोस्त था bird man Lucy से प्यार करता था मगर Lucy उसको सिर्फ एक दोस्त समझती थी Lucy को bird man की दोस्ती बहुत पसंद थी और दोनों काफी अच्छे दोस्त थे वो bird man से अपनी सारी बाते शेयर करती थी मगर bird man को शराब की बहुत बुरी लत थी जिसकी वज़े से वो अक्सर विमार रहता था और Lucy को ये अक्सर उसका खयाल रखना बढ़ता था Lucy bird man के सारे खर्चे उठाया करती थी Lucy को bird man के इलाज के लिए पैसो की जरुवत थी तो वो अब एक नए नौकरी दूलने लगती है वो अग बार में एक एड देखती है तो एक कम्प्री में अप्लाई कर लेती है Lucy को फिर नौकरी के इंटर्व्यू के लिए बिलाया जाता है जिस पे उसे Clara नाम की ओरत मनती है Clara इस कम्पने की मालिक थी और Clara उसे सब कुछ उतारने को कहती है फिर Clara और उसका एक असिस्टिंट Lucy के बाड़ी को एक्जामिन करते है कि कहीं Lucy के बाड़ी पे कोई इनशान तो नहीं पिर वो लूसी को सब कुछ पहनने के लिए कहती है फिर क्लारा लूसी को नौकरी के बारे में पताती है क्लारा कहती है इधर तुमें जो भी काम करने को मिलेगा वो तुम किसी से शेर नहीं कर सकती और इस बात को अपने साथ ही सीक्रेट रखना होगा Lucy को इस नौकरी के लिए waitress का काप करना होगा और इधर आने वाले अमीर आदमियों के लिए drink serve करनी होगी मगर इसे ही ये सब काम बिना कुछ पहने करना होगा जिससे वो अमीर आदमियों को लुभाए इसे इस काम के हर घंटे के अच्छे पैसे मिलेंगे Clara Lucy से कहती है कि वो बे फिगर हो जाए उसको कोई आदमी टच नहीं करेगा और उसका पूरा ध्यान रखा जाएगा इस नौकरी के लिए Lucy को अच्छे खासे पैसे मिल रहे थे तो उसने इस नौकरी के लिए हाँ कर दी अब Lucy को उसके काम दे लिए तयार किया जाता है Lucy के एक्स्ट्रावाल सेफ किये जाते है और उसको काफी अच्छे तरह से तयार कर दिया जाता है Lucy को एक कार पिक करने आती है जो उसे एक लोकेशन पे ड्रॉप कर देती है अब अपने नोकरी के पहले दिन white outfit पहन लेती है और अमीर आत्मियों के सामने dinner सर्फ करती है वो देखती है कि वहाँ बागी काम करने वाले black कपड़े पहने है और सिर्फ उसी ने white outfit पहना है Lucy ये काम सिर्फ दो बार ही करती है तो उसे Clara की assistant का call आता है वो Lucy से कहता है कि Clara ने उसे फिर से बुलाया है Clara Lucy को एक नई job offer करती है वो Lucy से कहती है कि वो यहाँ काम करने वाले सारी लड़कियों से ज़्यादा खुपसूरत है और वो इस खुपसूरती से दुखने पैसे कमा सकती है Clara उसे एक नए काम के बारे में बताती है जिसमें Lucy को बस उन अमीर आदमियों के साथ गले लगके शोना होगा यह अमीर आदमी Lucy को छूतो सकेंगे और उसकी बॉड़ी को महसूस कर सकेंगे पर Lucy के साथ घपा घप नहीं कर पाएंगे वो बस अपना अकेला पंदूर करने के लिए यह आदमी बस Lucy के बगल में सोईंगे इस काम के लिए Lucy को डबल पैसे मिलेंगे तो Lucy यह काम करने के लिए राजी हो जाती है फिर Clara उसे कहती है इस काम के लिए उसे नशे वाली ड्रिंक पीनी होगी फिर Clara उसे नशे वाली ड्रिंक देती है जिसमें नशे की गोलिया मिलाई थी लूसी ड्रिंक पी कर गहरी नीन में सो जाती है ख्लारा लूसी को बैट पे लिटा देती है और एक बुढ़े आद्मी को उस रूम में पुला लेती है उस आदमी को बताती है कि वो लूसी के बगल में सो सकता है और उसे चू सकता है मगर वो लूसी के साथ घबा घब नहीं कर सकता है वो आदमी ये करने के लिए थोड़ा डरा हुआ था तब क्लारा उस आदमी को यकीन दिलाती है कि यहाँ पर उसकी पैचान सेफ है और किसी को भी उसके यहाँ होने की खबर नहीं होगी क्लारा वहाँ से चली जाती है और वो आदमी अपना सब कुछ उतार के लूसी के साथ लेट जाता है वो लूसी के पपीते को छूने लगता है और उसकी कमर पर सरक के सो जाता है अगले दिल लूसी की बहन का बॉइफरिन उसको घर से निकाल देता है क्योंकि लूसी ने बहुत टाइम से रेंग नहीं दिया होता है मगर लूसी रेगलर लिये काम करने लग पड़ी थी मुनशे वाली ड्रिंग पी कर अपना सब कुछ उतार देती थी और फिर बैट पर सो जाती थी जिसके बाद उसके क्लाइंट साके उसके साथ लेट जाते थे इस वज़े से उसके पास काफी पैसे हो गए थे और अब उसने एक नया अपार्टमेंट भी ले लिया था और अपने बहन के घर से शिफ्ट होके अपने नया अपार्टमेंट में आ गई थी Lucy के पास अप पैसे की कमी नहीं थी अपने रूटिन के मुताबिक Lucy टाइम पर ड्रिंग पीके सो गई थी और उसके क्लाइन को Clara Rules समझा गई थी कि वो Lucy के साथ घपा-घप नहीं कर सकता Clara वहाँ से चली जाती है और वो client अपना सब कुछ उतार देता है मगर Lousy को ऐसे देखकर उसे रहा नहीं जाता वो Lousy को किस करने लगता है और उसको गालिया देता है Lousy तो नचे के विज़े से बेहोश थी फिर वो आदमी Lousy के साथ सारी रात घपा घप करता है सुबह जब Lousy को होश आता है तो उसे अपनी बॉडी में दर तो महसूस होती है क्योंकि उसकी क्लाइन ने उसके साथ घपा घप किया था मगर इस बात का लूसी को तो नहीं पता चलता क्योंकि वो तो बेहोश थी लूसी सुबह अपने कॉलेज में पढ़ती और शाम को अपनी नहीं नौकरी करती एक दिन वो क्लास में पैठी थी तो उसको बॉर्ड मैन का कॉल आता है कि उसकी तबित काफी खराब हो चुकी थी वो फॉरन से बॉर्ड मैन के घर पहुचती है तो उसे पता चलता है कि बॉर्ड मैन ने उसको बाहु में ले लेता है दोनों बाते करते हैं और बॉर्ड मैन लूसी के बाहु में दम थोड़ देता है बॉर्ड मैन के फुरूनल पर लूसी का एक्स बॉइफरेंड भी आता है तो लूसी उससे बात करने लग जाती है दोनों बर्ड मैन की यादों को याद करते हैं लूसी उससे कहते हैं कि बर्ड मैन उससे हमेशा कहता था विल यू मैरी मी तो उसका एक्स बॉइफरेंट समझता है कि लूसी उससे शादी करना चाती है जिस पे वो लूसी को काफी बुरी बाते बोल देता है वो लूसी से कहता है कि तुम्हें बहुत बुरी आदते है और तुम्हारे जैसी लड़की शादी के लायक नहीं होती लूसी को ये सुनकर काफी बुरा लगता है अब वो काफी उदास हो गई थी क्योंकि उसका एक ही अच्छा दोस था बॉर्ड मैन जो कि अब नहीं रहा उसके पास अब कोई भी नहीं था जिससे वो अपने बाते शेयर कर सके लूसी को फिर क्लारा बुलाती है क्योंकि किसी अमीर आदमे को उसके साथ घपा घप करना था लूसी रूटीन के मताबिक ड्रिंक पी लेती है और सब कुछ उतार के सो जाती है फिर वो आदमी आता है और क्लारा उसे सारे रूल्स बता देती है और वो भी अपना सब कुछ उतार देता है वो लूसी को बैट के किनारे कर देता है और फिर लूसी को किस करने लगता है यहाँ पे कहानी में यह दिखाया जाता है कि लूसी के साथ घपागप करने वाले आदमी काफी अजीब थे लूसी को अपने आफिस के जॉब से फायट कर दिया जाता है क्योंकि लूसी कई काम कर रही थी जिसकी वज़े से उसका ध्यान इस काम पर नहीं था वो फिर मॉल जाके एक कैमरा खरीती है शाम को रेस्टरॉन से प्री होके वो अपने कलीक के साथ पाउडर लेती है और सीन यहाँ खतम हो जाता है अगली सुबह लूसी की आँग उसके मोबाइल के बजने पे खुलती है अब वो उटकर देखती है कि उसका कलीक उसके साथ लेता हुआ है यानि कि उन दोनों के बीच रात को घपा घप हुआ था लूसी को क्लारा के असिस्टिन की कॉल आती है जो लूसी को पिक करने के लिए उसके अपाउटमेंट के बाहर था पाउटर लेने के वज़े से लूसी ज़ादा देर के लिए सो गई تھی और अपनी काम के लिए भी लेट हो गई थी फिर लूसी कलारा के असिस्टिन के साथ काम पिक चली जाती है लूसी अपने क्लाइंस को लेके काफी क्यूरिस थी तो वो ड्रिंक पीने से मना कर देती है और क्लारा से कहते हैं कि मैं देखना चाती हूँ कि मेरे बगल में कौन सोते हैं तो क्लारा उसे मना कर देती है क्योंकि उसे नश्रे के हालत में सुलाने का मकसद यही था ताकि इन क्लाइन्स की पहचान छुपी रह सके क्लाइन्स जादातर पूड़े आदमी होते हैं और वो बहुत मशूर लोग थे जो अपने जिंदगी में लोनली फील करते हैं ये सारे क्लाइन्स क्लारा की कंपनी इसलिए इस्तमाल करते थे ताकि उनकी पहचान छुपी रहे और वो ये सब करके अपने अकेले पें दूर कर सके यही एक रूल था जो लारा के लिए जो भी लड़की काम करती थी उन्हें मानना बढ़ता था लूसी ये मान जाती है और ड्रिंग पी के कमरे में चली जाती है वो अपना सब कुछ उतार देती है और एक छोटा सा कैमरा छुपा देती है ताकि वो रिकॉर्ड कर सके कि रात में उसके साथ क्लाइन क्या करता है क्लाइन भी आ जाता है और वो भी नशे वाली ड्रिंग पी कर लूसी के साथ लीड जाता है सुबह क्लारा आती है और उस आदमी को जगाती है क्लारा उस आदमी की नफस चेक करती है उस आदमी ने नशे वाली ड्रिंग जाता पी ली थी जिसकी वज़े से वो मर चुका था क्लारा फॉरन से लूसी को जगाती है मगर लूसी भी नहीं उती क्लारा लूसी को CPR देती है फिर लूसी को होश आ जाता है लूसी अपने साथ एक मुर्दे को पड़ा हुआ देखकर डर जाती है और घबढ़ाहट से चिलाने और रोने लग जाती है वो डर जाती है कि वो पूरे रादे क मरे हुए आदमी के साथ सोई थी एंडिंग सीन में लूसी छुपाए हुए कैमरे की फोटेज देखती है इस फोटेज में वो आदमी और लूसी बड़ शान्ती से बैट पे सोए थे यहाँ ये मूवी एंड हो जाती है ऐसे ही और स्टोरी सुनने के लिए हमारे पेज को लाइक करे धन्यवाद